हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia में इस बार एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं, चाहे वो किसी भी कोर्स में हो। बेसिकली हम जामिया के admission के प्रोसीजर के बारे में बात करेंगे, किस तरीके से वहाँ पे होता है और क्या-क्या कुछ बेसिक चीज़ें जिसकी वजह से स्टूडेंट्स का लिस्ट में भी नाम आता भी और कुछ का नहीं भी आता है, वो उसके बारे में भी बात करेंगे। देखिए, बड़ा सिंपल ये है कि आपने फॉर्म फिल कर लिया तो अच्छी बात है, नहीं फॉर्म फिल किया तभी भी फिल कर ले, नंबर वन। लेकिन जब आप फॉर्म फिल कर लेंगे, आपको पता ही है कि आपका एंट्रेंस एग्जाम का डेट भी पोस्टपोन होकर दूसरा डेट आया है, जो कि वेबसाइट पे मैंने वीडियो, हालांकि वीडियो बनाया है, वो वीडियो देख लीजिएगा कि किस डेट में आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा, क्योंकि पहले का जो डेट था उसको पोस्टपोन किया गया, फिर से नया डेट लाया गया था। तो अब ऑब्वियसली सारे स्टूडेंट्स को क्या करना पड़ेगा, एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। जब वो एग्जाम देंगे उसके जस्ट बाद उन्हीं के ही आईडी पे आंसर की भी आएंगे, उसके जस्ट दो दिन बाद। मैं क्लियर कर दूं, आंसर की जो आप ढूंढ रहे होते हैं ना कि आंसर की कब आएगा, आपके ही आईडी पे जिस तरीके से आपको एडमिट कार्ड आएगा तो पता चलेगा। एडमिट कार्ड का वीडियो कैसे, मतलब कैसे आएगा आपको एडमिट कार्ड, मैंने वीडियो बनाया है, वो जाकर देख लीजिएगा वीडियो हिस्ट्री में जाकर। तो आपको, आप सिंपली आंसर की भी उसके बाद आएंगे, उसके जस्ट बाद फिर ये कि आपको एटलीस्ट वन मंथ के आसपास टाइम लगेंगे, रिजल्ट आएंगे। रिजल्ट में होता यह है कि उन स्टूडेंट्स को लिस्ट में नाम दिया जाता है जो इन स्टूडेंट्स का एंट्रेंस में सबसे ज़्यादा मार्क्स आए, उनको सबसे पहले मौका दिया जाएगा, तो उनको सबसे पहले admission मिलेगा, ठीक। लेकिन अब ये होता है कि जामिया में वेटिंग लिस्ट भी आते हैं, तो इसलिए उन वेटिंग लिस्ट में भी उन्हीं को मौका दिया जाता है जिनके मार्क्स जो होते हैं अप टू रहते हैं, बिल्कुल एंट्रेंस जो सेलेक्टेड लिस्ट है उनके आसपास रहते हैं, उनको ही वेटिंग लिस्ट में भी नाम दिया जाता है, ताकि जो है अगर जो बच्चे नाम admission मतलब जो बच्चे लिस्ट में नाम आया है सेलेक्टेड लिस्ट में, अगर उनका वो admission नहीं लेते तो फिर वेटिंग लिस्ट वाले को मौका दिया जा सकता है। तो ये चीज़ हो गया। अब हम आते हैं जो मेन इंपॉर्टेंट गाइडलाइन है वो थोड़ा इस पर आते हैं। कह रहे हैं admission eligible for candidate all program offered by various faculty and Jamia Millia Islamia is done through merit on the determined by entrance test. मतलब जामिया में जो भी एंट्रेंस हो रहा है, ये जामिया में जो admission होने वाला है इस बार बेसिकली मेरिट बेस पे ही होगा, लेकिन एंट्रेंस टेस्ट में जो आपके मार्क्स आएंगे उसके बेस पे, मेरिट बेस पे, लेकिन जो एंट्रेंस टेस्ट में मार्क्स आएंगे उस पे बेस पे। लेकिन उन्होंने ये भी कह रखा है कि बी टेक, बी आर्क और बी डी एस और भी कुछ ऐसे हैं जिसमें अब जो admission होगा उसके प्रोसीजर बदल दिए गए हैं। जैसे कि उसमें कह रहे हैं कि बी टेक में जो है और बी आर्क में जो है वो जेईई मेन के थ्रू होगा, बाकी बी डी एस की अगर बात करें तो नीट के थ्रू होगा, और ये कुछ है। और इसके अलावा कुछ कोर्स ऐसे हैं जिसमें जो है मैंने आपको बताया कि वो लेंगे आपके सी you set के द्वारा, जिससे जो दस कोर्स जो है जामिया का, आपको पता ही कि जामिया के दस कोर्स जो है वो सी यू ई टी में गए हैं। उस दस कोर्स में अगर आपको admission लेना होगा तो सी यू ई टी का एग्जाम देना पड़ेगा और जो भी आपके मार्क्स आएंगे उसी के बेस पर आपको जामिया में admission मिलेगा। लेकिन उस दस कोर्स में आपको सी यू ई टी का तो फॉर्म फिल करेंगे ही, सी यू ई टी का एग्जाम देंगे ही, लेकिन साथ में आपको ए जामिया का भी फॉर्म फिल करना पड़ेगा। क्लियर है, इन दस कोर्स के लिए जो सी यू ई टी में गए हैं। अब इसको देखने के लिए आप पेज सबसे लास्ट में चले जाइए, प्रोस्पेक्टस, हालांकि मैंने परसों उस पर वीडियो बनाया था, वो देख लीजिएगा। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट पे, ये देखेंगे सबको लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डालने की कोशिश करूँगा। खैर नेक्स्ट जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट हम आते हैं इस पर बात करते हैं। थर्ड पॉइंट पे कह रहा है candidate obtaining less than thirty marks in descriptive part of entrance test wherever applicable will not be shortlisted of for interview और admission.
मतलब Jamia में बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं जहाँ पे डिस्क्रिप्टिव पार्ट भी होते हैं, कुछ में एमसीक्यू, मतलब बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं जिसमें सिर्फ एमसीक्यू बेस्ड होता है, मतलब सिर्फ एमसीक्यू रहेगा, सोल्व करिए और जो भी उसके हिसाब से जो आपके मार्क्स आएंगे उसी के हिसाब से admission. लेकिन बहुत सारे कोर्स ऐसे भी हैं जहाँ पे आपको थ्योरी लिखना होता है और साथ में एमसीक्यू भी देना होता है। अब बहुत सारे कोर्स में वही है जिस जिसमें बात करें, मैं कुछ कुछ कोर्स को क्लियर करता हूँ। जैसे जो बच्चे बीए पॉलिटिकल हो गया, बीबीए, बीकॉम, बैचलर में जो दे रहे हैं ज़्यादातर, यूजी कोर्स में ज़्यादातर जो बच्चे दे रहे हैं उनमें ज़्यादातर ऐसा है सिर्फ एमसीक्यू बेस्ड है। कुछ कुछ में जैसे लैंग्वेज कोर्स है उसमें जो है आपको एमसीक्यू के साथ साथ आपको थ्योरी भी लिखना होता है, यानी रिटन भी लिखना होता है। जैसे कि बी ऑनर्स इस्लामिक स्टडीज़ हो गया, अरबिक हो गया, पर्शियन हो गया, उर्दू हो गया, इन सब में जो है अगर देखा जाए तो admission जो होता है वो आपको थ्योरी के साथ साथ एमसीक्यू भी सोल्व करना होता है। तो ये चीज़ें तो समझ में आ रहा होगा। आप कहना क्या चाह रहे हैं इसमें, इसमें यही कहना चाह रहे हैं कि आपका जो थर्टी परसेंट जो मार्क्स है डिस्क्रिप्टिव पार्ट के आपको स्कोर करने पड़ेंगे। जैसे कि अब होता क्या है, मान लीजिए कोई थ्योरी वाला भी सेक्शन है, जैसे मान लीजिए जो भी है, पहले समझिए थोड़ा सा, अगर मान लीजिए कोई बी ऑनर्स ये उर्दू के लिए या अरबी के लिए देना चाह रहे हैं तो उसमें होता है कि सिक्सटी मार्क्स का पहले समझना होगा कि पेपर का कॉम्बिनेशन क्या है। सिक्सटी मार्क्स का थ्योरी रहता है और फोर्टी मार्क्स का एमसीक्यू रहता है। तो इस सिक्सटी मार्क्स में एटलीस्ट आपको थर्टी परसेंट स्कोर करना पड़ेगा। इस सिक्सटी मार्क्स में एटलीस्ट थर्टी परसेंट स्कोर करना पड़ेगा, देन आपका लिस्ट में नाम आ पाएगा। लिस्ट में नाम आने के लिए आपको थर्टी परसेंट स्कोर करना पड़ेगा। ये ज़रूरी नहीं कि आपका थर्टी परसेंट आ गया तो आपका admission मिल जाएगा, ऐसा नहीं, क्योंकि ये ऑलरेडी तो कह रहे हैं ना कि हम मेरिट बेस पे ले रहे हैं, मतलब merit base in the sense कि जिनका मार्क्स सबसे ज़्यादा आएगा एंट्रेंस में उसको उसको ले रहे हैं। लेकिन अपने लिस्ट में नाम आने के लिए आपको मिनिमम जो है थर्टी परसेंट, ये कहते हैं ना कि मेरा रिजल्ट ही नहीं शो कर रहा है, तो रिजल्ट आप लाने के लिए आने के लिए आपको थर्टी परसेंट स्कोर करना पड़ेगा। क्लियर है? इस तरीके से जैसे अब ये आपके पीजी कोर्स में बहुत सारे पीजी कोर्स में ऐसा है जहाँ पे एमसीक्यू के साथ साथ आपके थ्योरी भी लिखने होते हैं, तो ये चीज़ उसमें भी एप्लीकेबल होता है, मतलब उसमें भी सिंपली थर्टी परसेंट स्कोर करना पड़ेगा। और एम या एमसीक्यू में भी अभी हम बताते हैं, लेकिन थ्योरी में एटलीस्ट जो है थर्टी परसेंट स्कोर करना पड़ेगा। अगर सिक्सटी मार्क्स के हैं तो उस हिसाब से थर्टी परसेंट कैलकुलेट कर लीजिए। उस हिसाब से अगर देखा जाए तो अराउंड थर्टी परसेंट जो होते हैं वो वो फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी मार्क्स के बीच बनते हैं, फिफ्टीन से ट्वेंटी मार्क्स के बीच में बनते हैं। आपको थ्योरी में स्कोर करना पड़ेगा सिक्सटी में से। चलिए अब हम आते हैं पॉइंट नंबर टू, इस पे कह रहा है there will be negative marking. Jamia के UG, PG, diploma, बी, बाकी जितने भी कोर्स हैं स्कूल के अलावा सारे कोर्स में निगेटिव मार्किंग है, सारे कोर्स में निगेटिव मार्किंग। अगर आप गलती करते हैं तो आपका zero point two five marks deduct हो जाएंगे। क्लियर है? सो अब चलते हैं आगे। अगेन इसमें negative marking on objective type MCQ in all program of university, यानी सारे प्रोग्राम में। अब कर आगे, candidate obtaining less than fifteen percent marks in objective type MCQ question will not be shortlisted for interview और डिस्कशन, मतलब उनका नाम ही नहीं आ पाएगा अगर वो फिफ्टी फिफ्टीन परसेंट से कम स्कोर करते हैं किसमें, एमसीक्यू वाला सेक्शन में, जैसे एमसीक्यू का सेक्शन की बात करें तो बहुत सारे ऐसे कोर्स है जहाँ पे हंड्रेड एमसीक्यू पूछा जाता है, लेकिन कुछ कोर्स है जहाँ पे थ्योरी रहता है वहाँ पे फोर्टी मार्क्स के एमसीक्यू रहता है। जैसे कि पोस्ट ग्रेजुएट में जो है मास्टर के कोर्स में सब में फोर्टी मार्क्स का एमसीक्यू रहता है, लेकिन बैचलर में बहुत सारे ऐसे कोर्स है पॉलिटिकल, बीबीए, बीकॉम, ज्योग्राफी, इन सब में जो है हंड्रेड एमसीक्यू रहते हैं। तो इस हंड्रेड एमसीक्यू में एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट स्कोर करना होगा इस हंड्रेड का, और इस फोर्टी का आपको एटलीस्ट फिफ्टीन परसेंट स्कोर करना पड़ेगा। इस हिसाब से देखा जाए तो आपका टेन से ट्वेंटी के बीच में मार्क्स बनते हैं, फोर्टी मार्क्स जिसका है उसमें एटलीस्ट जो है मतलब जिनका फोर्टी मार्क्स का एमसीक्यू है उसके हिसाब से कम से कम फिफ्टीन से ट्वेंटी के बीच में स्कोर करना पड़ेगा, तब उनका लिस्ट में नाम आ पाएगा। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको एडमिशन मिल ही जाएगा, एडमिशन तो मिलेगा उन स्टूडेंट्स को जिनका सबसे ज़्यादा मार्क्स आएगा उनको मिलेगा। ये चीज़ फ़र्क को समझिए, मैं बार बार क्लियर करना चाह रहा हूँ। दूसरा, अब जिन स्टूडेंट के हंड्रेड मार्क्स का है उनको सिंपली फिफ्टी परसेंट मिनिमम स्कोर करना पड़ेगा। तो हंड्रेड के सबसे ऑब्वियसली देखा जाए तो कितना हो जाएगा फिफ्टीन परसेंट अगर देखा जाए तो फिर भी वही है, मतलब आपको एटलीस्ट जो है फिफ्टीन मिनिमम स्कोर करना पड़ेगा। मैक्सिमम आप पता लगे आप एटी प्लस स्कोर कर सकते हैं तो आपको ही फ़ायदा का, मतलब मिनिमम इन्होंने क्राइटेरिया रखा है, मैक्सिमम तो आप कितना भी रख लीजिए चॉइस आपके होंगे। ये मिनिमम वो है जहाँ पे लिस्ट में जैसे होता है ना कि जामिया कटा बहुत हॉट डाउन चला गया, तो अगर कितना भी डाउन जाएगा ना तो ये मिनिमम जो मार्क्स में क्राइटेरिया बता रहा हूँ फिफ्टीन से नीचे नहीं जाएगा और सब्जेक्टिव पार्ट में थर्टी परसेंट से नीचे नहीं जाएगा। बस ये है, आपको समझ में आना चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट आगे। आगे यहाँ पे ये कह रहा है कि again the absence of candidate, मतलब अगर कोई स्टूडेंट्स नहीं आते हैं उनको एज आ मतलब नहीं कंसिडर किया जाए, उनको माना जाए कि वो uh, वो एंट्रेंस टेस्ट नहीं इंटरेस्टेड नहीं थे, ये जामिया ये कहना चाह रहा है। दूसरा, आपको कोई री एवोल्यूशन आंसर की या फिर से रीचेकिंग का मौका नहीं जाएगा दिया जाएगा, जामिया इसका अपने पास राइट रखते हैं। इसके अलावा जो सीट्स है आपको जो दिख रहा है प्रोस्पेक्टस में वो सीट फिक्स है ऑलमोस्ट, बट उसमें कम बेसी हो सकता है, इसकी राइट भी जामिया के पास में ही है। इसके बाद अगर बताएं तो एडमिशन जो होंगे वो सारा कंफर्म होगा कहाँ से, office office of the chief proctor, मतलब एडमिशन लेंगे तो सारे सी जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे वो सारा वेरीफाई फाइनली होते हैं चीफ प्रॉक्टर से, एंड उसके बाद फाइनली आपका एडमिशन कंफर्म होता है। इसके अलावा ये है कि ये भी कह रहे हैं कि आ, ए, मतलब कोई वैसा बार नहीं है या कोई वैसा ये नहीं कि हाँ आपको जो है आ, मतलब जामिया डायरेक्ट एडमिशन ले नंबर वन, इस टाइप से वैसा नहीं है। दूसरा ये कहना चाह रहे हैं कि आपको बार बार एडवाइस किया जा रहा है कि जामिया की वेबसाइट से अपडेटेड रहना है, जो भी नोटिस एंड अपडेट्स आता है उसके अपडेटेड रहना है। तीसरी चीज़ ये कि अगर हॉस्टल की बात करें, मैं पहले पहले ही क्लियर कर दूं, हॉस्टल के लिए कोई गारंटी नहीं कि आपको हॉस्टल मिल पाएगा, क्योंकि सीट्स कम है, एरिया स्पेस कम है, इस वजह से हॉस्टल मिलना मुश्किल होता है। बाकी ये जो गाइडलाइन आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, मैं ही कह सकता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट था ये मेरे ख्याल से। और भी चीज़ें है और जो आपके लिए इंपॉर्टेंट ही है, पेज नंबर ट्वेंटी एट से थर्टी ट्वेंटी नाइन के बीच में आपको ये इंपॉर्टेंट गाइडलाइन है। बाकी एप्लीकेशन फॉर्म की बारे बात करें तो आप प्रिंट करा लीजिएगा और वेबसाइट पर जरूर लॉगिन करते रहा करिएगा, क्योंकि आपको एडमिट कार्ड वगैरह के बारे में सारी चीज़ वहीं से पता चलेगा। अब आने वाले जो भी अपडेट आता है उसको लेकर अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, और जो भी अपडेट आता है अगर किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट कर दीजिएगा। Thank you.